अब हम bin diagrams related two set का word problem solve करेंगे two set का word problem कैसा होता है यह देखिए सब्सक्राइब पहले उसका formula drive करेंगे यहां दिया है कि practical problem on union and intersection of two sets यह universal set है एक rectangular figure universal set सो करता है यह set A है यह set B है यह जो दोनों में common portion है वो A intersection B है यह अलब portion जो किवल A में है उसको A minus B कहते हैं इधर side का portion जो किवल B में है यानि यह का part नहीं है उसको हम B minus A कहते हैं अब first condition इसमें है कि if A intersection B is equal to 5 5 के मतलब है A अलग circle होगा B अलग circle होगा दोनों में common नहीं होगा कुछ भी intersection phi का मतलब कुछ भी common नहीं है यानि एक circle यहां अलग बना होगा दूसरा circle यहां अलग बना होगा तो उस case में N A union B is equal to होगा N A plus N B N का मतलब है number of elements in A union B is equal to होगा N A plus N B के लेकिन if A intersection B not equal to phi यानि जैसे यह figure है यानि कुछ ना कुछ common है तब N A union B होगा N A plus N B minus N A intersection B यानि A के अंदर जो elements है B के अंदर elements है अब यह common portion दो बार जुड़ गया है इसलिए एक बार इसको minus कर दिये है minus N A intersection B यानि A के अंदर जो elements है pen को देखिये कैसे हम चला रहे हैं फिर B के अंदर जो elements है उसको ले लिया हमने A plus B और फिर यह portion दो बार हमने ले लिया इसलिए एक बार इसको यहाँ minus कर दिये हैं second है A union B A union B का मतलब होता है A R B A R B A R B यानि number of elements in A union B यह इसके elements इसके elements और इसके elements A minus B के A intersection B के और B minus A के elements अगर add कर दिये जाएं तो ओ भी A union B सो करेगा तो N A union B is equal to होगा N A minus B plus N A intersection B plus N B minus A अब इसी two sets पर related है कुछ problems है exercise 1.6 के जैसे first problem है कि if X and Y are two sets such that N X is equal to 17 N Y is equal to 23 and N X union Y is equal to 38 then find N X intersection Y हम A B के लिए formula पढ़े हैं तो A की जगा पे X है और B की जगा पे Y है तो N X union Y क्या हो जाएगा यह हो जाएगा N X plus N Y minus N X intersection Y अब हम से यहां question में पूछ रहा है N X intersection Y अब इसको इधर transpose कर देंगे left hand side में यह हो जाएगा N X intersection Y is equal to N X plus N Y minus N X union Y के अब इनकी value put कर देंगे तो हो जाएगा 17 plus 23 minus 38 तो हो जाएगा 2 यानि N X intersection Y में 2 elements होंगे अब इसके बाद problem number 6 है exercise 1.6 की कि in a group of 70 people 37 like coffee, 52 like tea and each person likes at least one of the two drink how many people like both coffee and tea यानि 70 people cool हैं वो टी और कॉफी में से एक drink अवस लेते हैं यानि चाय और कॉफी में से कोई एक पे अवस पीते हैं तो हमको बताना है कितने ऐसे लोग हैं जो चाय और कॉफी दोनों पीते हैं तो अब मालेजे कॉफी को C से denote करते हैं और T को चाय को T से denote करते हैं तो A और B के एक कार्डिंग हमाना फार्मूला क्या बन जाएगा N C union T is equal to N C union T is equal to N C plus N T minus N C intersection T अब यहाँ N C union T यानि कुल चाय और कॉफी पीने वाले कितने दिये हैं question में दिया है 70 N C कॉफी वाले जो कॉफी पीते हैं ओ दिया है 37 T 52 like T तो N T यानि चाय पीने वाले 52 दिया है पूछ रहा कि N C intersection T यानि कौन ऐसे हैं जो चाय और कॉफी दोनों पीते हैं अब इस फार्मूले में वैलू रख देंगे N C दिया है 37 N T दिया है 52 और N C union T दिया है 70 तो जब इसको साल्ब करेंगे तो आ जाएगा 19 अब इसके बाद देखिए question number 8 है इन ए कमेटी 50 पीपोल स्पीक फ्रेंच 20 स्पीक स्पैनिस और 10 स्पीक बोथ स्पैनिस और फ्रेंच how many speak at least one of these two languages यानि दोनों में से कोई एक भासा बोलती है या तो फ्रेंच बोलती हूँ या स्पैनिस बोलती हूँ या दोनों बोलती है इसमें ओ आएंगे person यानि हमको निकालना है union अब F का मतलब फ्रेंच है और S का मतलब स्पैनिस है तो NF यानि फ्रेंच बोलने वाले कितने हैं 50 दिया है S इस्पैनिस बोलने वाले कितने हैं ये question में दिया है 20 है और कितने ऐसे हैं जो दोनों बोलते हैं फ्रेंच और स्पैनिस दोनों बोलते हैं उनकी संख्या है question में दिया है वो 10 है F intersection S यानि French और Spanish दोनो AND का मतलब intersection होता है R का मतलब union होता है अभी आप समझ लिजिए इसको याद रखिए कि AND का मतलब intersection होता है कह रहा है कि How many people 10 people both speak Spanish and French Spanish and French The AND आएगा तो इसका मतलब intersection दिया है R जब रहेगा तो मतलब union दिया है तो अब यहाँ question में पूछ रहा है कि NF union S कह रहा है कि at least one यानि या तो केवल French बोलते हूं या केवल Spanish बोलते हूं या दोनों बोलते हैं R का मतलब यह हो गया यानि हमको निकालना है NF union S हमने कहा है कि French को F से denote करेंगे Spanish को S से denote करेंगे तो A और B के कार्डिंग जैसे पहले बताएं इसके कार्डिंग इसका फार्मूला क्या बन गया NF union S is equal to हो गया NF plus NS minus NF intersection S अब इनकी value पूट कर देंगे NF दिया है question में 50 NS दिया है 20 और NF intersection S दिया है 10 तो जब इसको solve करेंगे 50 plus 20 minus 10 तो या जाएगा 60 अब इसी तरह से question को पढ़ करके NA union B is equal to NA plus NB minus NA intersection B इस फार्मूले का यूज करके exercise 1.6 के सभी question solve करेंगे ओके अब इसको